हेलो, गुड आफ्टरनून, नमस्कार। मैं हूं आपके साथ अंजलि बालियान। दोस्तों, सबसे पहले तो आप सबको नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। आपके लिए एक छोटी सी शायरी सबसे पहला कहना चाहूँगी, उसके बाद आज की क्लास की शुरुआत करेंगे। दोस्तों, हर साल आता है, हर साल जाता है, इस साल आपको वो सब मिले जो आपका दिल चाहता है, जो आपका दिल चाहता है। तो इसी के साथ शुरुआत करते हैं आपका SST यानी सामाजिक अध्ययन का नया लिंक जो आपको मैंने टेलीग्राम ग्रुप में प्रोवाइड किया है, तो उसी को हम आज से शुरुआत कर रहे हैं। उसके जितने भी मॉड्यूल्स हैं, असाइनमेंट्स हैं, सब आपको बहुत जल्दी से जल्दी पूरा कराया जाएगा। तो उसी आ, उसी अपने कोर्स को आगे बढ़ाते हुए आज उसका पहला मॉड्यूल हम करेंगे। तो साथ ही साथ आप सभी लोग अपना ऐप ओपन कर लीजिए और अपने किसी दूसरे फ़ोन में वीडियो को चलाकर रख सकते हैं, ताकि साथ के साथ आप अपना मॉड्यूल पूरा कर सके। ठीक है, तो सामाजिक अध्ययन विषय का आपका कोर्स आज से शुरू हो गया है और 31 जनवरी उसकी अंतिम तिथि होगी कोर्स को पूर्ण करने की। सो गाइज, आज आप उस लिंक को ज्वाइन कर पाएंगे, वो लिंक एक्टिवेट हो चुका है। ठीक है, और चलिए पहला क्वेश्चन आपके सामने है दोस्तों, शेर शाह सूरी की मृत्यु कब हुई? तो इसका आंसर आपको लगाना होगा ऑप्शन नंबर बी, 1545 ईस्वी में शेर शाह सूरी की मृत्यु हुई। ठीक है, आगे चलेंगे, शेर शाह का मकबरा कहाँ स्थित है? तो दोस्तों सासाराम, काबुल, कंधार और दिल्ली, इन सभी में अगर देखा जाए तो ऑप्शन नंबर ए यानी सासाराम बिहार में पड़ता है, वहाँ पर शेर शाह सूरी का मकबरा स्थित है। अगला प्रश्न है, हुमायूं के पुत्र का नाम क्या था? कामरान, शेर शाह सूरी, बाबर या अकबर? तो हुमायूं का बेटा कौन था? अकबर था। ठीक है, आपने देखा होगा एक ऐड आता था टेलीविज़न टेलीविज़न में, तो उसमें बहुत अच्छे से याद कराया गया था ये कि हुमायूं का अकबर, अकबर का बेटा कौन, इस तरीके से। तो आपने वहाँ से अगर देखा होगा तो आपको ज़रूर याद रहेगा। आगे बात करते हैं, ग्रैंड ग्रांड ट्रैक रोड की मरम्मत किसने करवाई थी? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन बी होगा, शेर शाह सूरी ने मरम्मत करवाई थी जीटी रोड की। चौसा का युद्ध कब हुआ था? 1545 ईस्वी इसका सही जवाब होगा। आगे बढ़ते हैं, इनमें से कौन सा बाबर का पुत्र था? आपको तीन नाम दिए गए हैं, हुमायूं, कामरान, अस्करी या सभी। तो बाबर के ये तीनों पुत्र थे, इनको सबमिट करते हैं, यही आपका सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है, कन्नौज या बिलग्राम का युद्ध कब हुआ था? तो दोस्तों 1540 ईस्वी में कन्नौज का युद्ध हुआ था।
बाबर की मृत्यु कब हुई थी? 1530 ईस्वी में बाबर की मृत्यु हुई थी। अगर दोस्तों मैं आपको एक अच्छी इन्फॉर्मेशन देना चाहूँ तो आपके एग्जाम में इस तरह के प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। बहुत अच्छे क्वेश्चन यहाँ पर आपको दिए गए हैं, ठीक है। शेर शाह सूरी के बचपन का नाम क्या था? तो फरीद खां। शेर शाह सूरी के बचपन का नाम फरीद खां था, बिल्कुल सही। सूर साम्राज्य की स्थापना कब हुई थी? 1530 ईस्वी में, 1540 ईस्वी में या 1555 ईस्वी में या 1550 ईस्वी में? इसका सही जवाब होगा 1540 ईस्वी में सूर साम्राज्य की स्थापना हुई थी। अगला प्रश्न है, हुमायूं नामा किसने लिखा था? तो हुमायूं ने या बाबर ने, गुलबदन बेगम या इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है गुलबदन बेगम द्वारा लिखा गया हुमायूं नामा। अगला प्रश्न है, मुगल वंश की स्थापना कब हुई थी? तो 1526 ईस्वी में, 1520, 1530 या 1525। सही जवाब है 1526 ईस्वी में। आगे बढ़ते हैं, इसी के साथ आपके सभी प्रश्न कंप्लीट हो जाते हैं। 12 क्वेश्चन थे, 12 ही हमने आंसर किए हैं। अब सबमिट कर देते हैं दोस्तों और अपना डाटा सर्वर पर पहुंचा देते हैं। देखते हैं हमने कितना स्कोर पहले मॉड्यूल में किया है। सो गाइज, स्कोर आपके सामने है, हमने सभी प्रश्नों का उत्तर बहुत अच्छे से दे दिया है। सो गाइज, अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी है तो लाइक और शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों के साथ, ताकि आगे की वीडियोस आपको फटाफट से प्रोवाइड की जा सके इसी तरह से। तो चलिए दोस्तों, एक बार फिर से आपको नव वर्ष की ढेर सारी शुभकामनाएं। आपका दिन मंगलमय हो, या कह सकते हैं आपका साल ही मंगलमय हो। आपके लिए वैकेंसी आए, जल्दी से आप लोग टीचर बने। मेरी तो आपके लिए यही सारी शुभकामनाएं हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।